जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल SCS CLASSES में। साथियों, आज हिंदी का प्रैक्टिस सेट छः लेकर आए हैं, जिसमें आपको ताबड़तोड़ क्वेश्चन मिलेंगे और आपको इन क्वेश्चनों के द्वारा हिंदी की प्रैक्टिस सेट कराई प्रैक्टिस कराई जाएगी, जो आपको बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होगी। अगर आपने क्लास पूरी देख लेते हैं तो आपको एक अनुभव होगा कि हाँ, हम कैसे लेवल पर खड़े हैं और हम उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा जो कांस्टेबल वाली री एग्ज़ाम होने वाला है उसमें कितना आ, अपना स्कोर दे सकते हैं, तो उसकी आप जांच कर सकते हैं। अगर आपने पुराने क्लासें ना देखी हों तो हमारे चैनल पर जाकर उन क्लासों को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को जांच सकते हैं। चलिए देर ना करते हुए पहले प्रश्न पर चलते हैं। पहला प्रश्न देखिए, हिंदी का उनतालीस नंबर से स्टार्ट हो रहा है। पहला प्रश्न पूछ रहा है, जहां कारण के बिना जहां कारण के बिना कार्य की उत्पत्ति हो वहां कौन सा अलंकार होगा। तो जहां कारण के बिना कारण के बिना कार्य की उत्पत्ति होती है वहां पर कौन सा अलंकार होगा, तो इसका ठीक आंसर हो जाएगा विभावना अलंकार। ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा, विभावना अलंकार। इसका एग्जाम्पल कौन सा होता है, बिनु पग चलाए सुनए बिनु काना, यानी बिना पैर के बिना कान के सुन रहे हैं, तो बिना कारण के कार्य हो रहा है, यानी कान नहीं है फिर भी सुन रहे हैं, पैर नहीं है फिर भी चल रहे हैं, तो बिना कारण के कार्य हो रहा है, तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा, विभावना अलंकार। ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर चालीस देखिए। प्रश्न नंबर चालीस पूछ रहा है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो यहाँ पर जो शब्द लिखे हैं विशेष शब्द लिखा हुआ है, तो कौन सा शुद्ध होगा, तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा, चालीस का ठीक आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। ये वाला विशेष जो है वो करेक्ट लिखा हुआ है, चालीस का ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर इकतालीस देखिए, किस वाक्य में वर्तमान काल की क्रिया है। तो वर्तमान काल की क्रिया पूछ रहा है, तो ठीक आंसर क्या हो जाएगा, तो देखिए आ, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, तो ये वर्तमान में हो रहा है कार्य, पढ़ रहा हूँ, तो ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक हो जाएगा, बी वाला ठीक हो जाएगा, इकतालीस का ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न बयालीस नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है। तो आपको बताना है स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा होगा। तो देखिए ऋतु होगा, पंडित होगा, हंस होगा, आचार्य होगा। आप ऐसे भी लगा सकते हैं, ऋतु अच्छी होती है, अच्छा होता है, तो ऋतु कैसी होती है, अच्छी होती है, तो स्त्रीलिंग कौन सा हो जाएगा, ऋतु। पंडित अच्छा होता है या पंडित अच्छी होती है, तो पंडित अच्छा होता है, तो ये तो पुरुष लिंग हो जाएगा। हंस कैसा होता है, हंस भी अच्छा होता है, आचार्य भी अच्छे होते हैं, तो अच्छी किस में आ रहा है, तो ऋतु में आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए ठीक हो जाएगा। आप अच्छा अच्छी लगाकर भी स्त्री लिंग और पुल्लिंग की पहचान कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर तैतालीस देखिए क्या पूछ रहा है, पर परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। तो उपयुक्त पंक्ति किसकी है? ये पंक्तियां किसकी हैं? तो ये पंक्तियां जो हैं कवि तुलसीदास जी की हैं। ऑप्शन नंबर बी वाला ठीक हो जाएगा, बी। चलिए अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर चवालीस, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जातिवाचक संज्ञा कौन सा नहीं है? तो चवालीस का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जवान, जवान भी जातिवाचक है, बालक, बालक भी जातिवाचक है, मनुष्य भी जातिवाचक है, लेकिन जो सुंदर है वो जातिवाचक संज्ञा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर पैंतालीस देखिए, अज्ञान का तद्भव शब्द चुनना है। क्या? अज्ञान का तद्भव। तो अज्ञान का तद्भव क्या होगा? देखिए तद्भव शब्द क्या होते हैं? जो आजकल हम लोग बोलते हैं जो भाषा में, वो क्या होते हैं? वो तद्भव शब्द होते हैं। जबकि तत्सम शब्द क्या होते हैं? ये संस्कृत के शब्द होते हैं जो लगभग आज विलुप्त हो चुके हैं, अर्थात आजकल जो भाषा बोली में नहीं बोले जाते हैं वो तत्सम शब्द होते हैं। तो अज्ञान का क्या होगा तद्भव? तो होगा इसका ठीक आंसर पैंतालीस का अज्ञान। अज्ञान का क्या हो जाएगा? अजान। क्या हो जाएगा? अजान। ऑप्शन नंबर बी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर छियालीस देखिए, पोषक का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द यानी विलोम बताना है किसका? पोषक का। तो छियालीस का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? पोषक का विलोम होगा शोषक। ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर सैतालीस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर सैतालीस देखिए पूछ रहा है, आ, पौ चरऊ किसकी संज्ञा है? पौम चरऊ किसकी संज्ञा है? आ, किसकी रचना है? सॉरी, किसकी रचना है? तो सैतालीस का ठीक आंसर क्या हो जाएगा हमारा? स्वयंभू। एक आ, किसकी रचना है? स्वयंभू, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर अड़तालीस देखिए, सुमित सो रहा है, वाक्य में क्रिया का भेद क्या है? सुमित सो रहा है, क्रिया का भेद बताना है। तो अड़तालीस का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? वाक्य में अकर्मक क्रिया है। कौन सी क्रिया है? अकर्मक क्रिया है, क्योंकि सुमित सो रहा है तो अकर्मक क्रिया होगी। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उनचास देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? शुद्ध वाक्य पहचानना है तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? शुद्ध वाक्य मैं आपकी सौजन्यता पर मुग्ध हूँ, तो ये गलत हो जाएगा। इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध हूँ, मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध हूँ, ऑप्शन नंबर बी वाला ठीक हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर पचास देखिए, तनु तनु शब्द का युग्म का सही अर्थ, यानी इस तनु और इस तनु का सही अर्थ बताना है। तो पचास का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? तो पहले जो तनु है इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ होता है तनु माने पतला, और इस वाले तनु का अर्थ क्या होगा? शरीर या देह, शरीर देह।
यानी तनु और तनु माने पतला शरीर और देह, आ, पतला और शरीर या देह। तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्यावन देखिए, प्रश्न नंबर इक्यावन में क्या पूछा है? ह्रस्व स्वर का उदाहरण कौन सा है? ह्रस्व स्वर कौन से होते हैं? तो वे स्वर जिनको बोलने में कम समय लगता है वो ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। तो ह्रस्व स्वर कौन से होंगे? आ, ई, उ और री। तो ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा हमारा। चलिए अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर बावन देखिए, झरना काव्य संग्रह के रचयिता हैं कौन है? तो झरना काव्य संग्रह के रचयिता कौन होंगे? तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? Jaishankar Prasad, option number C वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर तिरपन देखिए, प्रसारण का विलोम क्या होगा? तो प्रसारण का विलोम हो जाएगा आकुंचन, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा आकुंचन। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर चौवन, सौ अजान एक सुजान के रचनाकार का नाम बताना है। सौ अजान एक सुजान के रचनाकार का नाम क्या है? तो चौवन का ठीक आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इसका ठीक आंसर हो जाएगा Balkrishna Bhatt, option number B वाला ठीक हो जाएगा, बालकृष्ण भट्ट। पचपन नंबर देखिए, मधुमालती की रचना किसने की है? दाऊद, कुतुबन, मंझन या जायसी? तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? पचपन का ठीक आंसर हो जाएगा हमारा मधुमालती की जो रचना है वो कवि मंझन के द्वारा की गई है। किसके द्वारा? कवि मंझन, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर छप्पन देखिए, धीरे चलो में अव्यय का कौन सा प्रकार है? धीरे चलो में अव्यय का कौन सा प्रकार है? तो छप्पन का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? क्रिया विशेषण अव्यय, ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्तावन देखिए, बृहस्पति का संधि विच्छेद क्या होगा? तो बृहस्पति का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका होगा ब्राह प्लस पति, तो ऑप्शन नंबर ब्राह प्लस पति, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर अट्ठावन देखिए, निम्नलिखित में से किसे काव्य छंद कहा गया है? काव्य छंद किसे कह, कहा गया है? तो अट्ठावन का ठीक आंसर क्या हो जाएगा हमारा? अट्ठावन का ठीक आंसर हो जाएगा मनहर छंद जो है, मनहर छंद को काव्य छंद कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर उनसठ देखिए, हे राम मेरी रक्षा करो वाक्य में कारक है, कौन सा कारक है? तो हे राम मेरी रक्षा करो वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसमें कारक कौन सा हो जाएगा? संबोधन कारक। कौन सा हो जाएगा? संबोधन कारक, ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा, सी वाला। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर साठ देखिए, लाभालाभ में कौन सा समास है? लाभालाभ में समास पूछ रहा है तो साठ का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? लाभ और लाभालाभ का मतलब लाभ और अलाभ में कौन सा होगा? तो द्वंद्व समास होगा, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगला इकसठ देखिए, होर्त प्लस रिकारा में कौन सी संधि है? तो इकसठ का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? इसमें दीर्घ संधि है, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर इकसठ के बाद हमारा आएगा बासठ नंबर। देखिए बासठ नंबर, महाराज जनक को क्या शौक था? तो महाराज जनक को देखिए, इसको पढ़ने से पहले, सॉरी, इसको पढ़ने से पहले हमें ये गद्यांश जो दिया हुआ है, इस गद्यांश को पढ़ना है और गद्यांश से दिए गए क्वेश्चन जो हैं उनके आंसर बासठ से छियासठ तक दिए हैं, तो वो गद्यांश को पढ़कर आंसर देने हैं। तो गद्यांश को एक बार पढ़ लेते हैं तेजी से। प्राचीन काल में जनक महाराजा विदेह में राज्य करते थे। मिथिला विदेह की राजधानी थी। मिथिला नगरी में राजमहल के आसपास कोई एक हजार सन्यासियों की पर्णकुटियाँ थीं। ठीक है, मिथिला के सिंहासन पर बैठने पर भी महाराज जनक को फकीरी का शौक था। कहा जाता है कि महाराजा जनक ज्ञानी थे। वे इस तरह राजकाज चलाते थे कि मानो स्वयं परमात्मा के विनयशील सेवक हों। सुबह से शाम तक सारे राज्य का प्रबंध करते थे, शत्रुओं को पता करते थे, अपराधियों को दंड देते थे, लोक कल्याण के उपाय करते थे और इतना सब कुछ करने पर भी पर भी वे किसी सांस्कारिक कार्य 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 में लिप्त नहीं होते थे, लिप्त नहीं होते थे। इसलिए लोग उनको विदेह ना विदेह जनक कहते थे। इसलिए लोग उनको क्या विदेह जनक कहते थे। अब प्रश्न पर आते हैं बासठ नंबर पर। देखिए महाराजा जनक को क्या शौक थे? तो महाराजा जनक को शौक क्या था? फकीरी का। ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा, बासठ का ऑप्शन नंबर सी फकीरी का शौक था। ठीक है, अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर तिरसठ, महाराजा जनक राज्य चलाने के लिए क्या क्या करते थे? तो क्या क्या करते थे? तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? इसका ठीक आंसर हो जाएगा, देखिए राज्य का प्रबंध भी करते थे, अपराधियों को दंड भी देते थे, लोक कल्याण के उपाय भी करते थे। उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर देखिए चौसठ, विदेह की राज विदेह की राजधानी कहाँ थी? तो विदेह की राजधानी कहाँ थी? चौसठ का ठीक आंसर हो जाएगा मिथिला, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर पैंसठ देखिए, महाराजा जनक परमात्मा से अपना क्या संबंध रखते थे? तो परमात्मा से कैसा संबंध रखते थे? तो बासठ का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? महाराजा जनक जो थे परमात्मा से सेवक यानी विनयशील जैसा संबंध रखते थे। तो ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा, सेवक जैसा। अगला छियासठ, राज राजमहल के आसपास किन लोगों की पर्णकुटियां थीं? तो राजमहल के आसपास किन की पर्णकुटियां थीं? तो इसका ठीक आंसर क्या हो जाएगा? तो राजमहल के आसपास सन्यासी जो थे, सन्यासियों की हजारों पर्णकुटियां थीं। ऑप्शन नंबर बी वाला ठीक हो जाएगा। तो आ, इसके बाद अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर आ, प्रश्न नंबर सड़सठ पे देखिए, निम्न पंक्तियों में कौन सा रस है, कौन सा रस है ये पूछ रहा है। देखिए, वतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सहो करें भौ नहीं हंसें देन कहें नट जाए। तो सड़सठ का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? सड़सठ का ठीक आंसर हो जाएगा इसका तो श्रृंगार रस है। और श्रृंगार रस में ही अगर प्रकार पूछे तो हाँ, तो ये श्रृंगार रस है, ऑप्शन नंबर संयोग श्रृंगार रस हो जाएगा। ठीक है, तो इसका सी वाला ठीक हो जाएगा। अड़सठ नंबर, आकाश को छूने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो आकाश को जो छूने वाला उसे क्या कहते हैं? तो गगनचुंबी कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न देखिए उनहत्तर नंबर, कठपुतली बनाना मुहावरे का अर्थ लिखिए। तो कठपुतली बनाने का अर्थ क्या होता है? दूसरों पर संकेत, दूसरों के संकेत पर चलना। क्या होता है? दूसरों के संकेत पर चलना। तो किसी को कठपुतली बना लेते हैं, इसका मतलब वो होती है कि किसी दूसरे के संकेत पर चलने लगती है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर देखिए, निम्न पंक्तियों में छंद का चयन कीजिए। नील सरोरहु श्याम तरुण अरुण वारिज नयन, करौ सुमम उस धाम सदा और सागर शयन। तो इसका सत्तर का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? सत्तर का ठीक आंसर हो जाएगा, इसमें कौन सा छंद है? तो सत्तर का ठीक आंसर हो जाएगा हमारा ये जो है दोहा छंद का उल्टा है, तो ये सोरठा है। क्या है ये? सोरठा। ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगला प्रश्न इकहत्तर देखिए, धूप दीप में समास पूछ रहा है, तो इकहत्तर का ठीक आंसर क्या आ जाएगा? धूप और दीप में समास कौन सा होगा? तो ये द्वंद्व समास होगा, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक होगा। अगले प्रश्न बहत्तर पर निम्नलिखित पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार कौन सा है? अलंकार पूछा, अजौ तरयो ना ही रहो श्रुति सेवत इक रंग, अलंकार कौन सा हो जाएगा? तो बहत्तर का ठीक आंसर हो जाएगा श्लेष अलंकार, ऑप्शन नंबर ए वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर तिहत्तर देखिए, ये पुस्तक अभी छपी है, रेखांकित शब्द क्या है? यह क्या है ये पूछा ना, ये रेखांकित शब्द क्या है? यह है, तो ये है क्या? तो संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, सार्वनामिक विशेषण है। तो तिहत्तर का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? तिहत्तर का ठीक आंसर हो जाएगा सार्वनामिक विशेषण, ऑप्शन नंबर डी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर चौहत्तर देखिए, अनुनासिक का संबंध होता है, अनुनासिक का संबंध किससे होता है? तो चौहत्तर का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? अनुनासिक का संबंध नाक और मुंह दोनों से होता है, नाक और मुंह दोनों से, ऑप्शन नंबर सी वाला ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर पचहत्तर, और ये हमारी क्लास का लास्ट प्रश्न है। अगर क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, अगर चैनल सब्सक्राइब ना किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। देखिए, अवधी की किस उपभाषा वर्ग की बोली है? अवधी जो है किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो पचहत्तर का ठीक आंसर क्या हो जाएगा? तो पचहत्तर का ठीक आंसर हो जाएगा हमारा अवधी जो है वो पूर्वी हिंदी, जो पूर्वी हिंदी है उस उपभाषा की बोली है, तो पूर्वी हिंदी ऑप्शन नंबर बी वाला ठीक हो जाएगा। इस तरह हमारी क्लास समाप्त होती है। जय हिंद, जय भारत।